आज मैं पढ़ने जा रही हूँ कहानी स्वयं प्रकाश द्वारा रचित बर्डे, जिसका इंग्लिश अनुवाद होगा बर्थडे, यानी जन्मदिन। यह कहानी बहुत ही रोचक है और आपको अपने आसपास जैसे कि आपने इसे सुना है, देखा है, ऐसी घटनाएँ कुछ कुछ अपने से महसूस ज़रूर होंगी, क्योंकि kahaniya समाज का आईना होती है और स्वयं प्रकाश समाज को अपनी कहानियों में व्यक्त करने में माहिर हैं। उनकी हर कहानी को पढ़ने के बाद यूँ ही महसूस होता है कि जैसे ये घटना तो मेरे साथ भी हो चुकी है या मैंने ऐसे देखा है, सुना है। तो ये कहानी काफ़ी रोचक है। सबसे ज़्यादा रोचक है इसका अंत, लेकिन अगर आप कहानी की शुरुआत नहीं सुनेंगे तो अंत भी आपको रोचक नहीं लगेगा। तो आइए हम पढ़ते हैं कहानी। आपका स्वागत है मेरे YouTube channel my life my way में। आइए हम पढ़ते हैं कहानी। बड़ी मुश्किल से फुर्सत निकालकर श्रीमती बैजल ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठ पाई हैं। उन्होंने सुबह मेकअप किया था और अब तीसरा पहर है। इस बीच एक बार भी आईने के सामने नहीं बैठ पाई। कोई और दिन होता तो बेस फाउंडेशन फिनिश टच किया, चीर प्रक्रिया कम से कम चार बार हो चुकी होती। आज स्वीटू का बर्थडे है और उनके शब्दों में वे सुबह से बैल की तरह खटती रही हैं। उनकी देह कुछ स्थूल हो चली है। पहले उस पर कसे वस्त्रों को शक्ति की सीमा तक कसेंगी। बार बार बाल झर रहे हैं पर उन्हें सुलझाकर फिर उलझाकर फिर सेट करके फिक्स कर देने से चल जाता है, नहीं तो स्विच लगा लेती है। चेहरा मोहरा सुंदर है, इयरिंग बदलने पड़ेंगे, कौन से पहनेंगे अभी तय नहीं हुआ है। वह साड़ी तय होने के बाद तय होगा और यही आईने के सामने तय होगा। मैक्स फैक्टर भी क्या रद्दी चीज़ें बनाने लगे हैं आजकल। पहले कस्टम वाले गुप्ता जी कितनी अच्छी कॉस्मेटिक ला देते थे, यह सोच रही हैं मिसेस बैजल। अचानक उन्हें ध्यान आया कि कर्ड के लिए दूध का भगोना गैस पर ही छोड़ आई है। सीता को तो कुछ पता नहीं चलेगा और दूध जल जाएगा। केक पर आइसिंग अभी तक नहीं हुई है। भंवर सिंह को एक्स्ट्रा स्ट्रॉ और पेपर नैपकिन के लिए भेजा था, पर्ची पर लिख दिया था, पर अभी तक लौटा नहीं है। पता नहीं गावड़े में कोई दुकानदार पर्ची का आशय समझेगा भी या नहीं। गावड़े का अर्थ यहाँ पर है कि ग्रामीण क्षेत्र। कहीं फुटपाथ पर बिकने वाले रुमाल न उठा लाए, कुछ कहा नहीं जा सकता। उठी, सीता को आवाज दी, भगोना उतार दे, फिर बैठ गई। साड़ी बनारसी वाली ठीक रहेगी, पर इस मौसम में डार्क कलर, इससे तो कांजीवरम ही ठीक है। लेकिन ड्राइंग रूम में कारपेट और कुशन के साथ बेहुदा लगेगी और आजकल वैसे ही लेडीज़ को जरा जरा से बात पर क्रिटिसाइज करने की आदत होती है और वे नहीं चाहती कि कोई उन्हीं के यहाँ आकर उनकी इंसल्ट कर जाए। तभी अचानक ध्यान आया कि गुब्बारे में हवा भंवर सी ही भरेगा और भरेगा तब जब आएगा, और आएगा तब जब उसे स्ट्रॉ और नैपकिन मिल जाएंगे या नहीं मिलेंगे। क्या मुसीबत है, एक ही नौकर और वह भी चपरासी, न सुने न समझे, जरा सा कुछ कह दो तो मुंह फुलाकर चल दे।
और वो इसकी पटरानी सीता, कहो खेत की सुने खलिहान की, कहो हरिद्वार सुने फर्रुखाबाद। कोई भी काम उसके भरोसे छोड़ा नहीं जा सकता। एक दिन सब्ज़ी बनवा लो, इतनी मिर्च झोंक देगी कि उसे खाओ या रो लो। चाय तक ठीक से नहीं बना सकती। कभी इतनी फीकी बनाएगी कि लगे कब्ज से निपटने के लिए कुछ पी रहे हैं, और कभी इतनी मीठी कर देगी कि पीने के बाद मुँह में घुसेड़ कर चिपके हुए होठों को खोलना पड़े। खाने को तो ढेर चाहिए, कोई नहीं, खाओ जी भर के। उनको ऐसी आदत नहीं है जो किसी खुराक पर नुक्ताचीनी करे, पर ये मरे काम के दिन ज़्यादा ही सताते हैं, ऐसा सोच रही हैं श्रीमती बैजल। तभी उन्हें लगा कोई ब्यूटी पार्लर होता तो कितना अच्छा होता, चैन से जाकर पसर जाती, नेल्स आईब्रो सब हो जाती। यहाँ तो मेरी वैक्सिंग तक हाथ से करनी पड़ती है। खैर, अब अगर प्योर सिल्क की साड़ी ही पहननी है तो नेल पॉलिश तो उसी सेट की लगा ही ले। उठाई, खोली, फिर सोचा सर्व कौन करेगा और इतनी चिल्लर पिल्लर संभालेगा कौन। सुधीर तो कुछ करेंगे नहीं, उन्हें ही करना पड़ेगा। कोई इधर से खींचेगा, कोई उधर से, साड़ी का सत्यानाश हो जाएगा। चाशनी के हाथ तो जरूर लगेंगे। चलो ऑर्गेंडी ही पहन लेते हैं जो बम्बई से लाए थे, बस झंझट खत्म। सेट, सैंडल, लिपस्टिक, चूड़ियाँ सब है उसके साथ की, लेकिन ब्लाउज क्या वह छोटा तो नहीं हो गया होगा? क्या अब उसे खोलकर ठीक करने का वक्त है? श्रीमती बैजल रुआसी हो गई। उन्हें लगा उनकी किस्मत खराब है, वरना क्यों सुधीर इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर की इतनी बढ़िया नौकरी छोड़कर लेक्चररशिप में आते। अच्छे खासे शहर में थे वे लोग, ठाठदार मकान था, नौकर चाकर थे, गिफ्ट देने वालों की लाइन लगी रहती थी, किसी को भी फोन कर दो गाड़ी आ जाती थी। इतने सिनेमा हॉल थे, कभी याद नहीं आता कि कहीं टिकट लेना पड़ा था। सुधीर बताते नहीं, उन्हें तो अब भी शक है कि चिरंजी लाल बद्री प्रसाद वाले केस में सुधीर फंस ही गए थे, फंस ही गए होंगे, वरना इतनी अच्छी नौकरी छोड़कर ये फटीचरी करने कौन आता। सुधीर की सब बातें उन्हें पसंद नहीं है, एक दिन की छुट्टी नहीं ले सकते, इनविजिलेशन ड्यूटी है तो क्या, सिक भी तो किया जा सकता है, उसमें मिलता ही क्या है। पर नहीं, अब आएंगे एन चार बजे, मरती रहे श्रीमती बैजल अकेले, जैसे स्वीटू सिर्फ उनका बेटा है और उसे भी छुट्टी लेने नहीं दी, जैसे बर्डे साल में दस बीस बार आता हो। एक दिन नहीं जाता स्कूल तो क्या बिगड़ जाता। हर बर्डे को ऐसा ही होता है। यह स्वीटू की पांचवी बर्डे है, स्कूल जाने लगा है। पिछली बार तो दिन भर उसे हल्का बुखार था, झीक रहा था, उसे भी संभालती जाती थी और खटती जाती थी। हालांकि मदद के लिए चार आदमी थे, पर आदमियों से काम लेना क्या मुसीबत है। और फिर छोटी जात के आदमी, जरा नज़र फेरो तो चीनी ही फाँक लें, मलाई ही चाट लें, बीड़ी पीने ही बैठ जाएं, गंदे गंदे हाथ इसमें उसमें लगा दे। सारी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। खूब थकी श्रीमती बैजल उस दिन।
और थकने के बाद झुंझलाहट भी स्वाभाविक है। पर मजाल है कोई नुक्स निकाल सका हो कोई? कितने बड़े बड़े घरों के लोग आए थे उस दिन। सबकी जबान पर एक ही बात थी, कमाल कर दिया श्रीमती बैजल। कितनी राहत मिलती है काम सफल होने पर। सारी मेहनत सकारत हो जाती है। श्रीमती बैजल कल्पना लोक में खो गई। मधुर यादों में पार्टी खत्म हो चुकी थी। सारे मेहमान उनके खाने की तारीफ़ करते हुए जा चुके हैं। बिखरे हुए ड्राइंग रूम में, गुब्बारे के टुकड़ों में, पिचकी हुई टोपियों में इधर उधर पड़ी रह गई मिठाई की किसी अधखाई प्लेट में, फूलों की कुचली हुई पंखुड़ियों में, हर चीज़ में बच्चों की मोहकता का अलास बिंब सुगंधित है। और वह मीठी मीठी थकन और तृप्ति में डूबी। उपहारों का एक एक पैकेट खोलकर देख रही हैं। अच्छा तो आहूजा साहब ने बैटरी वाली ट्रेन दी है और यह लाल पैकेट किसका है? भार्गवास का? क्या है? हाय, कितना प्यारा सूट पीस है। स्वीटू पर खूब फबेगा। और ये सिख साहब इतना भारी क्या उठा लाए? जापान का स्लाइड प्रोजेक्टर गजब करते हैं। और जरा यह बैगनी वाला पैकिंग तो देखें। देखिए क्या खूबसूरत एल्बम है, यह भी इम्पोर्टेड है। लुथराज सचमुच बहुत फॉर्मेलिटीज करते हैं। लीजिए, जितना खर्च हुआ इससे चार गुना तो वसूल हो गया। यही बात है, यही बात है जो हर साल महिलाओं को, बच्चों को वर्षगांठ मनाने के लिए उत्साहित कर देती है। थकेंगी, खटेंगी, झुंझला लेंगी, सब कर लेंगी, लेकिन जब आप अपने व्यंजन दूसरों को खिलाएँगी और दूसरे वाह वाह कर उठेंगे, कैसा सुख मिलता है। और खासकर जब वे महँगे महँगे उपहार भी दे जाते हो। वैसे भी जेवर, कपड़े, डिनर सेट, क्रॉकरी और घर की सजावट किसी को दिखाने का मौका कब कब मिलता है। लेकिन आज का तो दिन ही खराब था। सुबह केक बनाने बैठी तो दो अंडे खराब निकल गए। केक में बेकिंग पाउडर की जगह गलती से खाने का सोडा डाल बैठी। सारा फेंक कर दोबारा बनाना पड़ा। पति को क्रीम लेने भेजा तो बर्तन ही ले जाना भूल गए और दूसरे चक्कर में क्रीम ले आए तो खबर लाए कि आइसिंग शुगर कहीं नहीं मिली। फिर छोलों में नमक ज़्यादा हो गया और कस्टर्ड दूध बचाते बचाते भी जल गया। चार चक्कर स्कूटर पर बाजार के लगाकर पतिदेव बगैर खाना खाए कॉलेज चले गए, क्योंकि कुकर का ढक्कन ठीक से बंद नहीं हुआ था और समय पर दाल नहीं बन सकी थी। मेकअप जो सुबह हुआ था शाम तक दोबारा नहीं हो सका था। पेपर नेपकिन लेने गया भंवर सिंह खाली हाथ हिलाता लौट आया और आते ही सीता से किसी बात पर उलझ पड़ा। सीता ने चाइना गिलास की तस्तरियाँ तोड़ दी और कुछ खास मेहमानों के निमंत्रण पत्र जो पति कॉलेज जाते वक्त ले जाने वाले थे टेबल पर पड़े रह गए। प्याज काटते समय श्री बैजल की उंगलियाँ कट गई और अर्गंडी की साड़ी के साथ ब्लाउज वाकई छोटा हो गया निकला। लेकिन श्रीमती बैजल के दुखों का अंत नहीं था। पति एकदम ऐन वक्त पर कॉलेज से लौटे और स्वीटू तो मेहमानों का आना शुरू हो चुकने के बाद आया। वह सुबह से चिड़चिड़ा हो रहा था। उसने कपड़े बदलने से इनकार कर दिया और स्कूल ड्रेस पहने रहने की जिद करने लगा।
बड़ी मुश्किल से उसे अच्छे कपड़े पहनने के लिए फुसलाया जा सका। मेहमान बहुत ही कम आए। निश्चित समय से एक घंटे बाद भी ड्राइंग रूम में सिर्फ़ कुछ बच्चे और एक दो अत्यल्प परिचित पड़ोसने ही नज़र आ रही थी। ऐन वक्त पर रिकॉर्ड प्लेयर खराब हो गया और सुधीर उसे ठीक करने में लग गए। अनेक आमंत्रितों ने खुद न आकर सिर्फ़ बच्चों को भेज दिया, जो लिपे पुते से सहमे सहमे बैठे थे। न ही बोल रहे थे, न धूम धड़ाका कर रहे थे, चुपचाप बैठे थे। वे ज़्यादातर निम्न वर्गीय परिवारों के बच्चे थे, जिनमें शालीनता और तहजीब के नाम पर यही सिखाया गया था। श्रीमती बैजल बार बार अंदर बाहर चक्कर लगा रही थी और प्रफुल्ल मन होने की असफल कोशिश कर रही थी। उन्होंने नाश्ते और खाने दोनों का इंतज़ाम किया था। योजना यह थी कि खास खास पच्चीस तीस परिवारों को खाने के लिए रोक लिया जाएगा और बाकी को नाश्ता कराकर विदा कर दिया जाएगा। लेकिन मेहमानों की संख्या और उनके आगमन की सुरफ्तारी देखकर श्रीमती बैजल को अंदाज़ा हो गया था कि बहुत सा खाना बचा रह जाएगा। दिन भर सचमुच खटती रहने और इस उपलक्ष्य में पति की नाराज़गी बर्दाश्त करने के बाद सीता अब एकदम निठल्ली खड़ी थी। श्रीमती बैजल के भावी आदेशों की प्रतीक्षा में और उसका इस तरह खड़े रहना श्रीमती बैजल को और बुरा लग रहा था। रिकॉर्ड प्लेयर ठीक करते सुधीर की उपस्थिति में आगंतुक बच्चे आतंकित जैसे लग रहे थे और स्वीटू अकेला किस किस से बात करता। एक छोटी सी लड़की अपनी बड़ी बहन का फ्रॉक खींचकर अभी से चलने की जिद करने लगी थी और वह उसे इधर उधर देखकर झूठा मुस्कुराते हुए बरज रही थी। बड़ी अटपटी और कठिन स्थिति होती जा रही थी। फिर खैर, सुधीर के कुछ दोस्त अपने अपने बच्चों की उंगलियाँ पकड़े आए और सुधीर रिकॉर्ड प्लेयर छोड़कर उनसे गप सप करने में लग गए। बच्चे भी कुछ खुले, सौभाग्य से कुछ बोलने वाली और बोलती रहने वाली महिलाएँ भी तभी आ गई और बात बात पर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। बच्चे भी माँ बाप की अच्छी सीख और नसीहतें भूलकर एकदम सहज हो गए, एकदम बच्चे। रोना, धोना, चिल, पो, किलकारियाँ, है है, who who, लगा कि हाँ अब घर में पार्टी हो रही है। श्रीमती बैजल अब सचमुच प्रफुल्ल थी और सीता अब सचमुच व्यस्त। सीता पुड़िया उतार रही थी, भंवर सी नाश्ते की प्लेट लगा रहा था और सुधीर उसके मित्र प्रिंसिपल और और कॉलेज के किस्सों में व्यस्त थे। और बच्चों की आँखों में स्वीटू के खिलौनों के प्रति ईर्ष्या और खाने का इंतज़ार दोनों दिखाई देने लगा था। आखिर वह समय आ ही गया जिसे पार्टी की सफलता का शिखर बिंदु कहा जा सकता है और जिसका श्रीमती बैजल इंतज़ार कर रही थी। बड़ी अदा और तकल्लुफ के साथ केक लाया गया। उस पर पाँच नन्ही नन्ही मोमबत्तियाँ जलाई गई और स्वीटू को फूंक मारने को कहा गया। श्रीमती बैजल अकेली हैप्पी बर्थडे टू you गाने लगी। एक खूबसूरत रिबन बाँध स्वीटू को पकड़ाकर केक कटवाया गया और बच्चों के बहाने बड़ों को बैठने कहा गया। नाश्ते की बोतलें, फंटा की बोतलें आने लगी और बच्चे छीना झपटी में लग गए। सुधीर गुब्बारे उतार उतार कर बच्चों में बांटने लगे। तभी याद आया कि टोपी तो अंदर के कमरे में ही रखी रह गई। वे ले आई और स्वीटू को पहनाकर बाकी बचे हुए टोपियाँ बच्चों को बांट दी। खैर, लोग खाने पीने लगे और बगैर तारीफ़ किए खाते रहे। श्रीमती बैजल प्रतीक्षा करती रही, फिर उन्होंने खुद ही दाद मांगनी शुरू कर दी। क्यों मिसेज गोयल, छोले कैसे बने हैं? भाभी जी, आपने पूरियों को हाथ नहीं लगाया, अच्छे नहीं बने हैं क्या? भाई सुमन, नमक, मिर्च सब ठीक है ना? महिलाओं ने ठंडी ठंडी ही अच्छा अच्छा कहा, जिससे श्रीमती बैजल और बुझ गई। उधर पुरुषों को मरे प्रिंसिपल की चर्चा से अब तक फुर्सत ही नहीं हुई थी। जो भकोस रहे हैं उसके लिए मुँह से कोई दो बोल निकाल दे कि भाई ठीक है या खराब है, क्या है। खा पी कर सब जाने को हुए तो श्रीमती बैजल को पता चला कि उनका अंदाज़ा कितना गलत था। इस साल पिछले साल के बनिस्बत मेहमान कम थे, पर खाना सारा सफाचट हो चुका था। नदीदों मरभुखों को जैसे घर पर कभी देखने को नहीं मिलता हो ऐसा खाना। वे लोग खाते पीते लोग थे, अब तक स्वीटू के बर्थडे पार्टी में आते रहे थे। और ये छोटे छोटे बच्चों की खुराक तो देखो। नहीं, वे किसी की खुराक पर टोका टोकी नहीं करती, उनका ये मतलब नहीं। आखिर वे खुद भी तो ऐसे ही साधारण परिवार से ही आई हैं। उनके बाबूजी क्या थे? नगर पालिका में क्लर्क ही तो थे। वे आठों भाई बहन कहीं जाते तो किस कदर ठूसते और बाद में अफसोस भी करते कि क्यों नहीं और भी मिठाई खा ली, ऐसा श्रीमती बैजल सोच रही थी। खैर, किसी तरह पार्टी निपटी। मेहमान सुखी और संतुष्ट दांत कुरेदते हुए और डकारे लेते हुए और सुपारी इलायची के मुट्ठे भरते हुए चले गए। चलो शांति मिली। सीता को चाय का पानी रखने को कहकर श्रीमती बैजल सुधीर के साथ उपहारों के पैकेट देखने संभालने बैठी। लेकिन इस बार उनकी आशा से एक चौथाई उपहार भी नहीं थे। अब श्रीमती बैजल को पता चला और यह जानकर धक्का भी कि कई मेहमान उपहार ही नहीं लाए थे और हाथ हिलाते चले आए थे। न उन्होंने स्वीटू के हाथ में पाँच का नोट भी दिया और न सुधीर के हाथ में ही। खा पी कर हाथ झाड़कर चले भी गए। खैर, जो लाए उन्हें तो देख लिया जाए। अब श्रीमती बैजल छोटे छोटे उपहारों के पार्सल खोलकर देखती जा रही थी और उनका दुख बढ़ता जा रहा था। उनकी बाहों का रक्तचाप नापक लगा होता तो वह हर पैकेट के अनावरण के बाद धीरे धीरे खिसक रहा होता। अधिकांश लोगों ने गोली चॉकलेट या सस्ते प्लास्टिक के खिलौने से बला टाली थी। कुछ ने हैंडलूम या पोलिस्टर के सस्ते फुटपाथिया कटपीस भेज दिए थे और कुछ गधों ने तो दो दो ग्लूकोज बिस्कुट के पैकेट ही पतंग के कागज़ में लपेटकर बच्चों के हाथों भिजवा दिया था। श्रीमती बैजल सोचने लगी, हाय, कैसे असभ्य टुच्चे जाहिल लोगों में आ फंसी।
उन्हें अब भी ये पता नहीं चल सका कि वे कौन लोग थे जो पिछले वर्षों में स्वीटू के लिए महंगे महंगे उपहार लाते थे और क्यों। सब छोड़ छाड़ कर सोफे की पीठ से सर लगा बाल खोल श्रीमती बैजल पसर गई। आंखें बंद कर ली। सर दर्द के मारे फटा जा रहा था। तभी बाहर से किसी ने आवाज मारी, स्वीटू भाई। कोई भारी पुरुष स्वर। श्रीमती बैजल की त्योरियां चढ़ गई। कौन है? सुधीर। कौन है कहकर उठे। अभी उठ भी नहीं पाए होंगे कि भीतर में कमरे से सरपट दौड़ता हुआ हो चिल्लाता हुआ स्वीटू निकला और उनके सामने से पूरा ड्राइंग रूम पार करता हुआ बाहर निकल गया। सुधीर बाहर गए, आकर पत्नी को बताया कि बन्ने है। कौन बन्ने? स्वीटू का तांगे वाला, स्वीटू के स्कूल का तांगे वाला। श्रीमती बैजल ने बगैर कोई प्रतिक्रिया व्यक्त किए फिर आंखें बंद कर ली। सुधीर डरते हुए बोले कि एक प्लेट लगवा दो। फिर फुर्ती से उठी श्रीमती बैजल और कहा, बाहर ही भिजवा देती हूँ। बाहर से स्वीटू की हंसी और तालियों की आवाज़ आ रही थी। श्रीमती बैजल किचन में गई, एक प्लेट उठाया, देखा नहीं कि जूठी है या साफ प्लेट है, क्या फर्क पड़ता है, बिना बुलाए आ गया है। एक एक करके मरे मन से सारी चीज़ें प्लेट में रखी। गुलाब जामुन देखा नहीं था, प्लेट खाली खाली लग रही थी। समोसा कुचल गया था, काला पड़ गया था। बेफर्स में आधे से ज़्यादा चूरा था। इधर उधर देखा किसी बच्चे की प्लेट में छोड़ा हुआ साबुत गुलाब जामुन पड़ा था। श्रीमती बैजल ने उसी को उठाकर प्लेट में रख दिया और पल्ला संभालती हुई बाहर निकली। स्वीटू उस हट्टे कट्टे दाढ़ी वाले की गोद में था और उसकी गर्दन में गेंदे के फूलों की माला पड़ी हुई थी। उसने नमस्ते की। श्रीमती बैजल ने प्लेट बढ़ाई। उसने स्वीटू को उतार कर प्लेट पकड़ी और उसमें से गुलाबजामुन उठाकर, श्रीमती बैजल कुछ बोले उससे पहले ही गुलाबजामुन उठाकर स्वीटू के खुले मुंह में रख दिया। स्वीटू खुश होकर कूदक रहा था। श्रीमती बैजल भीतर आ गई और धम्म से सोफे पर गिर गई। आज जूठन भी खानी पड़ी हमारे स्वीटू को। घंटे भर बाद घर में धमा चौकड़ी करता हुआ स्वीटू पापा को चौथी बार बता रहा था कि उसने बन्ने भाई को कह दिया था कि शाम को जरूर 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 आना, आज शाम को हमारी बर्डे होगी। और उसकी गर्दन में अब भी गेंदे के फूलों की माला का बड़ा सा हार पड़ा था जो बन्ने उसके लिए लाया था और जिसे पहनते वक्त दोनों ने तालियां बजाई थी, जैसे पखावज और संतूर की जुगलबंदी। और जूठे बर्तनों के पहाड़ के सामने बैठी श्रीमती बैजल सोच रही थी कि उनकी तो किस्मत ही खराब है। ये थी कहानी और मुझे उम्मीद है पूरी कहानी आपको अच्छी तरह समझ आ गई होगी और इसका उद्देश्य भी समझ में आ गया होगा। ये काफ़ी साधारण सी लगने वाली कहानी है, एक साधारण सी घटना है, लेकिन उसके पीछे एक गूढ़ संदेश सजा हुआ है। उसके पीछे बहुत सारे संदेश और बातें छिपी हुई है जिसे आपको समझना है। शायद आप समझ गए होंगे तो आपको ये कहानी भी ज़रूर अच्छी लगी होगी। मेरा यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। मैं आपसे मिलती हूँ फिर अगले वीडियो में कुछ और अच्छी कहानियों के साथ। तब तक के लिए अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे, लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।